तो दोस्तो इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे फेस्बूक प्रोफाइल में फॉलो बटन कैसे अड़ करते हैं जी है दोस्तो पिसले वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि फेस्बूक पेस में फॉलो बटन कैसे अड़ करते हैं लेकिन आज हम अब को दिखाएंगे Facebook profile में follow button कैसे अड़ करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो दूस्तो Facebook profile में follow button अड़ करने से ये होता है कि आगर आपके facebook 애काउन्ट में पासदर फ्रेंड हो जाता है उसके बाद आप किसी को फ्रेंड रिक्योष्ट नहीं भेज सकते हैं या अगर आपको किसी ने फ्रेंड रिक्योष्ट भेज दिया तो उससे आप एकसे भी नहीं कर सकते हैं लेकिन आप फेस्बूक प्रॉफाइल में आसानी से फोलो बटन एड करते हैं तो दोस्तों सब पहले मैं आपको अपनी फेस्बूक प्रॉफाइल में जाके दिएज़ा देता हूँ के मेरे फेस्बूक प्रॉफाइल में फिलाल कौन सा बटन लगा हुआ है उसके बाद हम आपको एड़ फैंड का बटन हाटा कर फुलो बटन add करके दिखाएंगे तो इसे सेख करने के लिए सबसे भेल आपको इस थ्री लाइन में क्लिक करना होगा इसमें क्लिक करने के बाद आपको बहुत सरे option मिलेगा जो आपका profile है वो यहां दीख जाएगा तो आपको इसमें क्लिक करना है जैसे ही इसमें क्लिक करेंगे तो आपको यहां आपका profile आज आएगा add to story लिखा हुआ है और इसके right set में three dot दिया हुआ है तो इस three dot में click करना होगा तो दोस्तों जैसे यह three dot में click करेंगे तो यहां भी बहुत सर्व option मिलेगा तो यहां एक option है view as तो इसमें click करके आप देख सकते हैं कि आपके facebook profile में कौन सा button लगा हुआ है तो मैं इसमें click करता हूँ तो देखिए यहां add friend का button लगा हुआ है तो मैं फिलाल इस add friend का button हटा कर यहां follow button add करेंगे तो follow button कैसे add करना होगा तो सबसे पहला आपको facebook के home screen में आजाना है home screen में आने के बाद आपको फिर से इस three dot में click करना है इसमें click करने के बाद आपको थोड़ा सा उपर slide करना होगा और उपर slide करते ही आपको एक option मिलेगा setting and privacy तो setting and privacy में click करना है उसके बाद फिर से एक option मिलेगा setting तो इस setting में जाना है आपको तो setting में आने के बाद दोस्तों यहां बहुत सरे option मिलेगा आपको तो आपको थोरा सा उपर slide करना होगा और यहां देखे privacy लिखा हुआ है उसके नीचे privacy setting लिखा हुआ है तो आपको जाना है इस privacy setting privacy setting में आने के बाद दोस्तों यहां बहुत सरे option मिलेगा तो आपको थोगा सा उबर सालाइट करना हुगा और यहां देखिए लिक्या हुआ है अधर हो पीपुल कैन फाइंट एंड कांटक यूप यहां लिखा है तो उसके नीचे लिखा हुआ है तो आपको इसमें क्लिक करना है इसमें पहले से ही एव्रियोन दिया हुआ है तो यहां से आपको friends of friend कर दिना है तो मैंने friends of friend कर दिया है उसके बाद आपको back आना है back आने के बाद फिर से facebook के home screen में आना है उसके बाद एक बाद फिर से आपको इस three dot में click करना होगा तो मैंने यहां click किया three dot में click करने के बाद एक पाप्षिर्टिन जेना है और जाने के बाद आपको सेटिंग में यहां से और सेटिंग में ने के बाद इस बlas को प्राबणे सेटिंग में नहीं वालिक पॉस्ट मीं जाना होगा तो मैंने public post में click किया उसके बाद देखिए यहां फ्रेंट लिखा हुआ है तो मैंने यहां public कर दिया उसके बाद फिर से आपको यहां public करना होगा नीचे यहां भी आपको public करना होगा तो सारे option को यहां public कर देना है जितने भी यहां public post में आके आपको सारे option को पाप्लिक कर देना है पाप्लिक करने के बाद दोस्तों यहां आप इस facebook account में add friend की जगा flow button add हो गए है तो मैंने आपको check करके दिखा देगा हूँ है मैंने home screen में click किया उसके बाद three dot audit में check करने के लिए 3.0 and about three dot Me click करने के बाद यहां public post हरं में इस तर debates दोस्तों अप इस तरह से um facebook profile में एटफ की जगा follow button add कर सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही उम्मीद है आपको वीडियो पसंद नहीं होगा अगर आपको वीडियो वसंद नहीं तो इस वीडियो को लाइक किजिएगा चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा ऐसे ही वीडियो सबसे बहले देखने के लिए तो थैंक्स पर वासिंग दिस वीडियो और ओलेस कीप स माली